So hey aspirants, welcome back to our channel again. So आज हम लोग बात करने वाले हैं फर्स्ट ऑफ December 2022 के कुछ Current Affairs क्वेश्चंस के ऊपर। So let's get start with the first question and the first question is Government of India has extended the tenure of Vijay Mohan Katwar for which position? So right answer of first is it's A, which is foreign secretary. Okay, तो इनको यहाँ पे फॉरेन सेक्रेटरी का जो, जो इनके पास पोजीशन था उसको अभी यहाँ पे एक्सटेंड कर दिया गया अप्रैल 30 2024 तक। ओके, ये आईएफएस ऑफिसर हैं विनय मोहन कतवार और एट, 1988 बैच के ये आईएफएस ऑफिसर हैं। ओके, अगर हम बात करें यहाँ पे तो इनका यहाँ रहना काफ़ी इंपॉर्टेंट है because इन्होंने अभी तक जितना भी लाइक इनका टर्म जो है जितना भी अभी तक इन्होंने कंप्लीट किया है उसमें इन्होंने काफ़ी अच्छा अपना योगदान दिया है। और नेक्स्ट ईयर यानी कि 2023 में यहाँ पे जब हम लोग यहाँ पे जी ट्वेंटी का जो यहाँ पे समिट कर रहे हैं, हम लोग यहाँ पे होस्ट कर रहे हैं, हम लोग के पास प्रेसिडेंटशिप है उसकी, तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा हैवी डिप्लोमेट यहाँ पे आने वाले, मतलब हर कंट्री से यहाँ पे आएंगे। लाइक जी ट्वेंटी में जितने भी नेशंस हैं उन सब, सब जगहों से बहुत सारे डिप्लोमेट्स आएंगे, हर सेक्टर से आएंगे, तो वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है हमारे लिए। ओके, तो ये यहाँ पे मैनेज करेंगे और 2024 तक का इनका जो टेन्योर है वो यहाँ पे इंप्रूव कर दिया गया। यहाँ पे जी ट्वेंटी की बात जब आ ही गई है तो अगर हम बात करें इसमें तो Bangladesh, Singapore, UAE, Nigeria, Spain, Egypt, Netherland, Mauritius और ओमान, ये कुछ कंट्रीज़ जो हैं इस इनको हमने यहाँ पे एज अ गेस्ट कंट्री हमने बुलाया है जी ट्वेंटी में। तो इस चीज़ को भूल जाइए कि भाई जी ट्वेंटी में सिर्फ ट्वेंटी कंट्रीज से ही लोग आते हैं, और भी बहुत सारे गेस्ट कंट्रीज़ को हम लोग यहाँ पे इन्वाइट करते हैं सो that कि वो आएँ और उन्हें भी हमसे कुछ सीखने को मिलेगा, क्या पता हमें उनसे कुछ सीखने को मिलेगा, और यही मेन यहाँ पे फोकस रहता है। ओके, तो काफ़ी अच्छी बात है, कोई दिक्कत नहीं, याद रखिएगा इस चीज़ को। Okay, next question is who inaugurated the SIPCOT industrial park at Eraiyur in Perambalur district, Tamil Nadu? So right answer of eight second is it's C, which is M K Stalin. Okay, ये हमारे तमिलनाडु के सीएम साहब हैं, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत अच्छे इंसान है, काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पे तमिलनाडु को ये हैंडल कर रहे हैं। ओके, तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो इसका फुल फॉर्म जानना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, state industrial promotion corporation of Tamil Nadu. Okay, state industry promotion corporation of Tamil Nadu limited. Okay, याद रखिए, याद रखिएगा इस चीज़ को। तो यहाँ पर जो अपना इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट है तमिलनाडु में वो यहाँ पे करने के लिए किया जा रहा है, और जो इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट है उसमें प्रमोशन काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। जैसे जब, जब यहाँ पे जब, जब इलेक्शंस होते हैं तो उसका प्रमोशन होता है, हर पार्टी करती है, उसी तरीके से यहाँ पे इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन या फिर इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के लिए प्रमोशन करना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ओके, साथ ही में यहाँ पे जब भी इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन टाइप का कोई भी होता है या फिर इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट जहाँ पर भी होता है वहाँ की इकोनॉमी काफ़ी अच्छी हो जाती है, वहाँ पे इनोवेशन काफ़ी बेहतरीन हो जाता है। इसके अलावा यहाँ पे जॉब एम्प्लॉयमेंट जो है वो भी अपॉर्चुनिटी जो है वो यहाँ पे काफ़ी अच्छा खासा यहाँ पे आता है, और साथ में दूसरी जगहों से यानी कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट भी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा आता है। ओके, तमिलनाडु का अपना खुद का एक टारगेट है कि 2030 तक ये अपने स्टेट को वन ट्रिलियन डॉलर की पूरी मतलब इनकी इकोनॉमी यहाँ पे बन जानी चाहिए, वन ट्रिलियन डॉलर। ओके, तो इनका यहाँ पे टारगेट है जो कि अगेन काफ़ी अच्छी बात है, और जैसा मतलब दिख रहा है स्टैट्स के हिसाब से, स्टैटिस्टिक्स के हिसाब से ये लोग अचीव कर लेंगे 2030 से पहले। ओके, So next question is, when is International Day of Solidarity with the Palestinian people observed on every year? So right answer of third is it's B, which is November 29. Okay, तो इस दिन को हम लोग यहाँ पे 1977 से इसको हम लोग यहाँ पे सेलिब्रेट सॉरी ऑब्जर्व करते आ रहे हैं, बिकॉज जो पैलेस्टीन के जो लोग हैं उनकी काफ़ी यहाँ पे दिक्कतें हो रही हैं, बिकॉज यहाँ पे मेन कॉन्फ्लिक्ट रहता है इसराइल के साथ और पैलेस्टीन के साथ। ओके, इसराइल को कोई नहीं हरा सकता, ये एकदम मतलब कहीं लिखा हुआ है और ये लिखा होना ज़रूरी भी नहीं है। ओके, यहाँ पे जो इनोसेंट लोग होते हैं, देखो अब इसराइल एक कंट्री है, पैलेस्टीन एक कंट्री है, दोनों की आर्मीज लड़ती है और इन दोनों के लड़ने के चक्कर में जो इनोसेंट पीपल होते हैं, चाहे वो इसराइल के हों चाहे वो पैलेस्टीन के हों, दोनों ही यहाँ पे शहीद होते हैं, दोनों ही यहाँ पे, दोनों ही मतलब दोनों की मृत्यु हो जाती है। तो ये मेन हम लोग जो फोकस कर रहे हैं वो इनोसेंट पीपल पे है और जितनी भी वहाँ पे कैजुअलिटी होती है वो सही नहीं होता। आर्मी टू आर्मी वॉर होना चाहिए, लेकिन इसराइल क्या करता है कि वो पैलेस्टीन के जितने लोग हैं उनके घरों पर बम वम मार देता है। यूजुअली वो स्कूल्स, डैम, जितनी भी बिल्डिंग्स बड़ी बड़ी होती हैं उनके ऊपर वो फोकस करता है। ओके, और पैलेस्टीन को ये चीज़ पता नहीं है कि इसराइल जो है वो अपने एग्जिस्टेंस के लिए लड़ रहा है, यानी कि अपनी वो अपना बचाव कर रहा है कि अगर इसराइल के जो लोग हैं अगर वो इसराइल ही छोड़ देंगे तो फिर वो कहाँ रहेंगे। तो इसराइल जो है वो अपने अस्तित्व के लिए लड़ रहा है और जो इंसान अपने अस्तित्व के लिए लड़ता है वो हमेशा यहाँ पे जीतता है। ये चीज़ पैलेस्टीन वालों को समझ में नहीं आ रहा है, कौन समझाएगा। Next question is, world first nasal COVID vaccine is developed by which company? So right answer of fourth is it's a D, which is Bharat Biotech. Okay, तो अगेन भारत बायोटेक ने यहाँ पे काफ़ी अच्छा काम किया है। यहाँ पे, यहाँ पर world first nasal COVID vaccine को यहाँ पे डेवलप किया गया है। आप चाहो तो इसको यहाँ पे इस्तेमाल में ला के ले सकते हो। बूस्टर डोज जो है उसके लिए यहाँ पे इसको किया गया है, चाहो तो आप फर्स्ट भी और सेकंड वाले में भी इसको इस्तेमाल कर सकते हो। ओके, इसके अगर हम बात करें यहाँ पे तो काफ़ी अच्छा यहाँ पे हम लोग काम कर रहे हैं। इसको यहाँ पे मान्यता किसने दिया है, यानी कि इसको, इसको यहाँ पे अप्रूवल किसने दिया है, सी डी एस सी ओ, हाँ, central drug standard control organisation ने इसको यहाँ पे अप्रूवल दे दिया है। ये काफ़ी यहाँ पे कॉस्ट इफेक्टिव है, यानी कि आप इसको मतलब ईजी काफ़ी कम पैसे में मिल जाता है। और काफ़ी मतलब देखो कम पैसे में क्यों है, बिकॉज ये इतना बड़ा लिक्विड टाइप में रहेगा, इसका यहाँ पे ऐसे ड्रॉपर लगा हुआ रहेगा, ड्रॉपर मैंने गंदा बना दिया, ऐसे ही करके कुछ होता है। ओके, ऐसे रख लेते हैं, ड्रॉपर लगा हुआ है, तो इसमें हमें यहाँ पे सिरिंज लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती, इंजेक्शंस लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती, सीधा जो हिसाब है वो वहाँ पे डाल दो नाक में, ठीक है। तो उस तरीके से होता है, ड्रॉप ड्रॉपर टाइप का होता है। तो यहाँ पे जितने भी यहाँ पे लो और मिडिल इनकम वाले जितने भी कंट्रीज़ हैं उनके लिए इसको खरीदना काफ़ी ईजी हो जाएगा। साथ ही में अगर हम बात करें यहाँ पे भारत बायोटेक के सी ई सॉरी चेयरमैन और एमडी की, तो वो है हमारे doctor Krishna Ella, E L L A, okay, doctor Krishna Ella यहाँ पे हैं और काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पे काम करते हैं। और भारत बायोटेक जो है उसने ऑल ओवर वर्ल्ड में इंडिया का नाम काफ़ी ऊंचा किया। ओके, काफ़ी अच्छी बात है, कोई दिक्कत इसमें नहीं आनी चाहिए। ओके, Next question is who has approved it Sundara Raman Ramamurthy as a managing director and CEO. So right answer of fifth is it's a D which is SEBI. Okay, तो सेबी ने इनका जो यहाँ पे अपॉइंटमेंट है उसको अप्रूव किया, लेकिन ये बनी किसकी है? बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की यहाँ पे ये सीईओ और एमडी यहाँ पे बन चुके हैं। ओके, काफ़ी इंपॉर्टेंट है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज हमारे लिए, और साथ ही में सेबी यानी कि security and exchange board of India, ये यहाँ पे ऑलमोस्ट RBI के बाद यही आता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट इसका रोल रहता है। बेसिकली अगर हम बात करें तो ये दो चीज़ों को यहाँ पे कंट्रोल करता है। एक है हमारा बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, सबसे ओल्डेस्ट भी है और सबसे फास्टेस्ट भी है, और एक है हमारा नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। ओके, ये दोनों को यहाँ पे कंट्रोल करता है, जितनी भी चीज़ें हैं सब कुछ मतलब इसी के अंतर्गत रहना चाहिए, और ये हर चीज़ के ऊपर यहाँ पे इसकी नज़र रहती है कि भाई कोई यहाँ पे फ्रॉड वगैरह तो नहीं कर रहा, कोई मैनिपुलेट तो नहीं कर रहा, हर चीज़ के ऊपर इसका फोकस रहता है। ओके, इनकी नई सीईओ और एमडी के बारे में जान लीजिएगा। इसके अगर हम बात करें तो यहाँ पे पहले कौन थे इसके एमडी और सीईओ, तो आशीष कुमार चौहान, इन्होंने यहाँ पे रिज़ाइन कर दिया, इसलिए इनको यहाँ पे अपॉइंटमेंट मिल गया। Okay, next question is world largest active volcano Mauna Loa erupted in dash 28th of November. So right answer of sixth is it's A which is Hawaii. Okay, तो हवाई में लाइक वर्ल्ड का अभी तक का लार्जेस्ट एक्टिव वॉल्केनो था वहाँ पे, और वो इरप्ट हो चुका है। 1984 में ये लास्ट टाइम यहाँ पे इरप्ट हुआ था, उसके बाद यहाँ पे अराउंड ये 38 ईयर्स यानी कि अराउंड 40 साल रखते हैं राउंड फिगर में, तो 48 सॉरी 38 ही रखते हैं, दिक्कत हो जाएगा। तो ये लगभग चाल, अ, 38 ईयर के बाद वापस से ये फटा है। ओके, तो यहाँ पे जो प्रॉब्लम है वो हवाई देखो क्या है ना कि वो समुद्र के बीच में है, तो इसलिए ज़्यादा वहाँ पे अगर जो लोग वहाँ पे रहेंगे उनको जल्दी से वहाँ पे रेस्क्यू कर लिया गया है, बिकॉज जब भी ऐसा कुछ फटने वाला होता है तो लोगों को पता चल जाता है, बिकॉज वो एकदम से नहीं आता, उसमें से कुछ कुछ प्रॉब्लम्स होती है, मतलब उसमें धुआं वुआं निकलते रहता है, और जियोलॉजिस्ट तो ऑलरेडी वहाँ पे रहते ही हैं, तो उनको पहले से ही पता चल गया था, कई सारे बहुत सारे लोगों को वहाँ पे बचा लिया गया, कोई दिक्कत नहीं हुआ। साथ ही में उन्होंने बोला है कि भाई जितना भी यहाँ पे वार्निंग सिस्टम और अलर्ट लेवल है उन सबको यहाँ पे अपग्रेड करना है, उसको यहाँ पे मजबूत करना है और इम्प्रूव करना है, सो दैट कि जब भी कभी ऐसा कोई भी प्रॉब्लम आए तो उससे हम लोग जल्दी निपट लें। Okay, next question is which edition of Global Technology Summit is to be held till the 1st of December 2022 in New Delhi in a hybrid format? So right answer of seventh is it's C, which is seventh edition. Okay, तो सेवेंथ एडिशन था ये वाला अपना ग्लोबल टेक्नोलॉजी समिट। इसके अंदर कई सारे कंट्रीज के डेलीगेट आए थे, जैसे कि यहाँ पे यूएस हो गया, सिंगापुर हो गया, Japan, Nigeria, Brazil, Bhutan, European Union, इन सब के डेलीगेट्स यहाँ पे आए थे और मिला जुला के यहाँ पे 5000 से ज़्यादा यहाँ पे पार्टिसिपेंट्स थे। काफ़ी बड़ा समिट हुआ था ये। एंड इसके अंदर मेनली बात होता है कि भाई हम लोग टेक्नोलॉजी का यूज़ जो है वो हर सेक्टर में कर सकते हैं, जैसे कि मोस्ट इंपॉर्टेंट गवर्नेंस के सेक्टर में, सिक्योरिटी, स्पेस, स्टार्टअप, इसके अलावा data management, law, public health, education, economy, इन सब चीज़ों में। बिकॉज जो मैं बता रहा हूँ, जितनी भी मैंने चीज़ें यहाँ सेक्टर बताई है ये ख़त्म नहीं होगा, बिकॉज इसमें फिर एग्रीकल्चर भी आएगा, मरीन लाइफ भी आएगा, ये सब कुछ में यहाँ पे आएगा। ओके, तो ऑल एंड ओवर जितना भी हमारा टेक्नोलॉजी है उसको इतना डेवलप करना है और ऑलमोस्ट हर सेक्टर में हमें डेवलप करना है, वो उसी के ऊपर यहाँ पे बात किया गया था। ओके, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है कि आपको ग्लोबल टेक्नोलॉजी समिट के बारे में आप थोड़ा सा और यहाँ पे जानकारी निकालिए, बिकॉज मैंने पूरा बात नहीं बताया। ओके, सब कुछ नहीं बता सकता ना, क्योंकि सब कुछ रेलिवेंट भी नहीं होता, क्वेश्चन आपसे हर चीज़ नहीं पूछता। Okay, next question is who inaugurate the ambitious reduce, reducing human attack using honey bee project. So right answer of eighth is it's C, which is Manoj Kumar. Okay, Manoj Kumar जो है, if I am not wrong, ये चेयरमैन है किस चीज़ के, खादी एंड विलेज इंडस्ट्री के, यहाँ पे ये खादी एंड विलेज इंडस्ट्री के यहाँ पे ये, अ, कमीशन, हाँ खादी विलेज, हाँ हाँ Khadi and village industry commission के यहाँ पे ये चेयरमैन है। ओके, चेयरमैन है, हाँ ठीक है। तो इन्होंने यहाँ पे एक रिहैब नाम का प्रोजेक्ट यहाँ पे शुरू किया है, जिसकी मदद से देखो क्या होता है कि यहाँ पे ये पूरा गांव है, यहाँ पे कुछ कुछ एनिमल्स आते हैं, जैसे कि यहाँ पे हम लोग एलिफेंट रखते हैं मेनली, यहाँ पे एलिफेंट जो है वो यहाँ पे गांव में घुस जाते हैं, जो फार्मर्स हैं उनके यहाँ पे जितना भी एग्रीकल्चरल होता है या फिर क्रॉप होता है उसको डिस्ट्रॉय कर देते हैं। जितना भी यहाँ पे इनका हैबिटेट यानी कि ह्यूमंस के सेटलमेंट्स होते हैं वो जाते हैं वहाँ तबाह कर देते हैं। तो उन सब चीज़ों से यहाँ पे बचाने के लिए रिहैब नाम का प्रोजेक्ट यहाँ पे लॉन्च किया गया। इससे क्या होगा कि यहाँ पर गाँव के चारों तरफ या फिर किसी एक जगह पे थोड़ा थोड़ा, मतलब जैसे मान लो कि विलेज है तो यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे ये हनी बीज का यहाँ पे फार्मिंग करेंगे, और जब भी ऐसा कुछ भी होगा तो हनी बीज जो है वो एलिफेंट्स को डराएंगे या फिर उसको काट कर भगा देंगे। तो मेन इसका यही कॉन्सेप्ट है कि इनको जो हनी बीज हैं वो हम लोग को यहाँ पे बचाएंगे with the help of their sting, जो उनका डंक होता है उसकी मदद से। ओके, तो ये एक मेन कॉन्सेप्ट यहाँ पे रहा। यहाँ पे इसको स्वीट रेवोल्यूशन यहाँ पे बोला गया नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। ओके, आप लोग इसको प्लीज़ एक बार, मतलब मेरे कहने पर एक बार स्वीट रेवोल्यूशन जो है इसको आप लोग यहाँ पे कर लीजिए। यहाँ पे कई हज़ार, मतलब दस बारह हज़ार से ज़्यादा जो यहाँ पे जो हनी बीज के जो यहाँ पे बॉक्सेज होते हैं, आप लोगों ने देखा ही होगा कहीं पे फोटो वगैरह में, जो बॉक्सेज होते हैं उसको यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। और ये काफ़ी यहाँ पे इफेक्टिव मेथड है। रीज़न इज दैट कि इसमें जितने भी हमारे एनिमल्स, सॉरी जितने भी हमारे एलिफेंट्स हैं उनको कोई भी यहाँ पे नुकसान नहीं होता। उनको यूजुअली अगर कभी-कभी देखा होगा कि भाई जब भी ऐसा कुछ होता है, जब भी वहाँ पे हमारे सेटलमेंट्स के ऊपर अटैक कर देते हैं तो लोग उनको मार देते हैं। तो वो चीज़ को यहाँ पे कम करने के लिए किया गया है। असम, कर्नाटका, महाराष्ट्र, वेस्ट बंगाल, असम, अच्छा असम दो बार हो गया, ठीक है, और यहाँ पे इन सब जगहों पे किया गया। Okay, next question is which ministry launch by which ministry launched by Nai Chetna gender campaign? So right answer of ninth is it's B, which is Ministry of Rural Development. Okay, तो रूरल एरियाज में जितना भी यहाँ पे जेंडर इक्वालिटी है उसको यहाँ पे प्रमोट करने के लिए किया गया। साथ ही में अगर जितनी भी वुमेन्स हैं अगर उनको कभी भी कोई भी प्रॉब्लम होती है तो उनको ये बताना कि यहाँ पे कई सारे वेरियस इंस्टीट्यूट हैं जो आपकी यहाँ पे मदद कर सकते हैं, चाहे वो लॉयर से रिलेटेड हो, चाहे लॉ कुछ किसी भी चीज़ से रिलेटेड हो, उन सब चीज़ों के बारे में। साथ ही में जितनी भी वॉयलेंस होता है वुमेंस के अगेंस्ट उसको यहाँ पे रोकने के लिए किया गया है। साथ ही में जो वुमेंस हैं उनके राइट्स के बारे में बताना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। साथ ही में वुमेंस को यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड कराने के लिए भी यहाँ पे एक कैंपेन शुरू किया गया है, उनको अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करना है। एंड साथ ही में Safety is one of the most concern thing, तो उसके ऊपर भी यहाँ पे काम करना है। ओके, तो नई चेतना जो है वो वुमेन्स से रिलेटेड है और वो जेंडर इक्वालिटी के ऊपर है, जेंडर कैंपेनिंग यहाँ पे कर रहे हैं। ओके, और सैलरी के मामले में जो यहाँ पे जो जेंडर मतलब पार्शियलिटी होती है वो भी यहाँ पे नहीं करना है। अगर अगर एक मेल है और फीमेल है, दोनों अगर सेम टाइम पे काम कर रहे हैं, सेम मेहनत से काम कर रहे हैं, दोनों को जो पैसा है वो भी वहाँ पे सेम मिलना चाहिए। Okay, next question is which company has set up India's first private launch pad and mission control centre at Satish Dhawan Space Centre Sriharikota. So right answer of tenth is it's A which is Agnikul Cosmo. Okay, Agnikul Cosmo जो है यहाँ का इंडिया का फर्स्ट प्राइवेट लॉन्च पैड और मिशन कंट्रोल सेंटर यहाँ पे बनाया गया है। सतीश धवन स्पेस सेंटर है उसी के अंदर वहाँ पे बनाया गया है। यहाँ पे मेनली इसका मेन कॉन्सेप्ट है कि अगर मान लो कि कभी भी कोई भी जो स्पेस सेंटर है अगर वो ख़राब हो जाता है या फिर उस पर हम लोग काम नहीं कर सकते हैं, तो यहाँ पे एक अपना ऑलरेडी रखा हुआ है जिसके मदद से अगर हम लोग इमरजेंसी के तौर पे कभी भी इसका हम लोग यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। हमारे जो यहाँ पे इसरो के जो चेयरमैन हैं उन्होंने, जो एस सोमनाथ जी हैं, उन्होंने इस चीज़ को यहाँ पे इनॉग्रेट किया। उन्होंने भी बोला कि भाई अब हमें भी यहाँ पे इंडिया में भी जो स्पेस सेक्टर है उसमें भी हमें प्राइवेट प्लेयर्स को यहाँ पे मौका देना चाहिए, मे बी हम लोग और डेवलप कर जाएं। तो ये मेन था यहाँ पे। साथ ही में हमें यहाँ पे अपना एक नया प्लेटफॉर्म मिल गया जिसके तहत हम लोग जो स्पेस में रॉकेट्स हैं उसको यहाँ पे हम लोग लॉन्च कर पाएंगे। ओके, तो काफ़ी अच्छी बात है, कोई दिक्कत नहीं है। इस इस पर्टिकुलर जगह से हम लोग ये जो अपना अग्निकुल कॉस्मो है या फिर जो यहाँ पे फर्स्ट जो कम जो अपना प्राइवेट बनाया गया, इसकी मदद से हम लोग छोटे मोटे जो सेटेलाइट्स हैं वो यहाँ पे लॉन्च करेंगे। जैसे कि यहाँ पे हंड्रेड के जी का जो यहाँ पे सेटेलाइट होता है उसको यहाँ पे हम लोग जो छोटे होते हैं उनको यहाँ पे हम लोग लॉन्च करेंगे। Okay, next question is which country joint military exercise Harim Harimau Shakti 2022 will be held on 28th of November and will end on 12th of December. So right answer of 11th is it's D which is Indian India and Malaysia. Okay, तो इंडियन आर्मी और रॉयल आर्मी ऑफ मलेशिया, क्योंकि रॉयल हम लोग इसलिए लगा रहे हैं बिकॉज मलेशिया में किंग का किंगशिप है आज भी, वहाँ पे प्रधानमंत्री हैं और किंग है, तो इसलिए हमने यहाँ पे इसको रॉयल बोला जाता है। ओके, तो इंडिया और जो मलेशिया के जो आर्मी है उनके बीच यहाँ पे ये होगा, यहाँ दोनों मिलकर मलेशिया जाएंगे। ओके, मतलब जो हमारे इंडिया के जवान हैं वो मलेशिया जाएंगे, वहाँ वो ट्रेनिंग साथ में करेंगे, साथ में जो ऑपरेशंस और ट्रेनिंग, ओके, ये दोनों साथ में किया जाएगा। इसके अलावा प्लानिंग और एग्जीक्यूशन, ये दोनों भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और जो यहाँ पे ये जो अपना जितना भी चीज़ यहाँ पे करेंगे वो जंगल में होगा। ओके, सो दैट कि जो जंगल का माहौल है वो भी वहाँ से वो वाकिफ हो पाए। एंड ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट होता है बिकॉज जब भी आप ट्रेनिंग करने जाते हो तो वहाँ पे आपको हर टाइप के सिचुएशन और इन्वायरमेंट कंडीशन को अडॉप्ट करना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ओके, इसलिए जो यहाँ पे आर्मी के जितने भी सोल्जर्स होते हैं उनके तीन तीन साल के बाद हर मतलब हर तीन से चार साल के बाद उनकी जो पोस्टिंग है वो अलग जगह पे की जाती है। Okay, which is really important so that कि जो उनका बॉडी है वो हर टेम्परेचर के हिसाब से वो अडॉप्ट कर ले अपने आप को। ओके, साथ ही में जितनी भी यहाँ पे एक्सपर्टीज़ है, मान लो कि मलेशिया की कुछ और है और इंडिया की कुछ और है, तो वो यहाँ पे वो शेयर कर सकते हैं और अपनी आर्मी को यहाँ पे इम्प्रूव कर सकते हैं। ओके, Next question is when we observe World AIDS Day every year. तो right answer of, uh, 12th is it's, um, it's C, which is first of December. Okay, तो 1988 में इसको हम लोग यहाँ पे फर्स्ट टाइम शुरू किया था, सो दैट कि हम लोग यहाँ पे एड्स का जो इन्फॉर्मेशन है और नॉलेज जो है, साथ में जो एच आई वी जो इससे बीमारी होती है, उन सब चीज़ों के बारे में हम लोग लोगों को बता सकें। ओके, साथ ही में जो यहाँ पे जो लाइक जितनी भी चीज़ें, अब देखो एड्स या फिर कैसे होता है, तो उन सब चीज़ों के ऊपर जैसे कि यहाँ पे एक हो गया सेक्सुअल ट्रांसमिशन, इसके अलावा ब्लड टू ब्लड ट्रांसमिशन, ये कुछ बहुत ही कॉमन चीज़ें हैं जिसके तहत यहाँ पे ये होता है। और एच आई वी जो है उसमें आपको मतलब एक तो चीज़ ये है कि डिटेक्ट करने में काफ़ी लंबा टाइम लगाता है और काफ़ी लंबा टाइम लग जाता है सिर्फ ये पता करने में कि आपको एच आई वी है कि नहीं, और जब पता चलता है तो उस टाइम तक भाई मतलब बॉडी इस काबिल रह ही नहीं पाती है कि आप लोग उससे फिर लड़ सको। और अभी तक इसकी कोई कारगर दवाई भी यहाँ पे बनाई नहीं गई है, तो लेट्स सी, देखते हैं आगे क्या पता, होप कि बन जाए, टेक्नोलॉजी इतनी आगे आ चुकी है तो मे बी ऐसा हो सकता है कि कुछ सालों में या कुछ महीनों में इसकी दवाई निकल जाए, बट तब तक के लिए आपको यहाँ पे जितनी भी इसकी प्रिकॉशंस हैं वो यहाँ पे इसको फॉलो करना है, लोगों को अवेयर करना है, जब भी कुछ, जब भी आपसे कोई पूछेगा तब करना है, ऐसे नहीं कि भाई सबको बताते चलो। Okay, that this is important. Okay, तो this is it guys, thank you and thank you watching this video. आज जितना भी आपको Telegram पे जित-, जो भी पीडीएफ नहीं मिला होगा वो सब अपडेट कर दिया जाएगा। Okay, thank you guys.